धर्मनगरी चित्रकूट में कल प्रधारमंतरी नरन मोदी बुंदेल खंड एक्स्प्रिस वेकाश चला नयास करेंगे और किसानों को क्रेडिट कार्ड के अलावा किर्शी विभाग के 10,000 से ज़ादा लाभारतियों को प्रमाड़ पत्रस हो पेंगे ये मोदी के आग्मन को लेकर के सभी तरह के तैयारिया पूरी कर ले गये हैं आई देखते हैं खास रिपोर्ट पीते समय में विकास की दोड में कहीं पीछे रह गए बुंदेल खंड और पुर्वांचल की उमीदों को अब नए उत्तर प्रदेश में पंख लगने वाले हैं बुंदेल खंड और पुर्वांचल के अधूरे सपने को पूरा करने का बीड़ा उठाया है खुद उत्तर प्रदेश ही मुखिया योगी आदितिनाथ में बीते एक अरसे से सीएम योगी आदितिनाथ का फोकस पूर्वांचल पर ही है शनिवार को सीएम योगी के एक्सप्रेसवे की सौगात बुंदेल खंड एक्सप्रेसवे का चितरकूट में पियम मोदी शिला न्यास करेंगी और दस हजार किसानों को क्रेडिट कार्ड के अलावा कृषिविभाग के लाभार्थियों को प्रमान पत्र सौपेंगे बुंदेल खंड एक्सप्रेसवे पर योजना का चितरकूट में पत्र सौपेंगे इस मौके पर पियम मोदी एक बड़ी जोनस सभाव को भी संभूधित करेंगी जिसमें भारी भीड जुटने की संभावना है पाची कारकरताओं ने प्रधान मंत्री के कारिक्रम को सफल बनाने के लिए अपनी पूरी ताकत जोगती है शनिवार को पियम मोदी प्रयागराज की बाद चितरकूट में दोपैर एक बचे करवी तहसिल के भरत कूप गौंडा में उतरेंगे और वहीं से एक कारिक्रम में बटन दबा कर बंदेलखंट एक्सप्रसवे का श्वीला नियास करेंगे जिसको लेकर चितरकूट में सुरक्षवा के कड़े इंतिजाम कर देगा है कारिक्रम स्थल स्वीजी सुरक्षवा घेरे में है तो वहीं पुलिस के आलाधिकारी पैट्रोलिंग कर सुरक्षवा का जायजा भी ले रहे है कारिक्रम को लेकर धर्मनगरी में खासा खुशी का महल है स्थानी लोगों में प्रधान मंत्री के आग्मन को लेकर खुशी का महल है पुम्देलखंट एक्सवा का सिलान्यास करने के लिए मनी प्रधान मंत्री जी आ रहे है आडिनेंस कारीडोर की सोगात हम चित्वोड बासियों को पहले ही दे चुके है और यहां पर एक बड़ी लांचिंग भी करने जा रहे है जिससे पूरे देश को मैसे जाने वाला है सो एक प्यों का यहां से लांचिंग करेंगे और किसानों के लिए जो है कि यह बहुत बड़ी उपलब्धी की बात है और किसानों के लिए बड़ी योजना दूसरी भी उन्होंने दिये सभी के जिनको किसान सम्मानने दिमिल लहीं सबका क्रेडिट कार्ड बने इसकी भी ब्योस्ता किये यह भी लांचिंग यहां से करने वाले हैं और सभी किसान पूरे बुंदेल खंड के 10,000 की संख्या में यह मुशी की बात है कि हमारे यश्व श्री प्रदान मंत्री चित्रकूट पहली बारा आ रहा है तुम्हान मंत्री बनने रहा है और इंडेल खंड एक्सक्रस्वे का तोफ़ा दे रहा है जिससे चित्रकूट की कन्येक्टिविटी देश के सभी सैरों से जूड़ेगी ऐसी हमेशा अधूरा रहता है और जात्रियों को हमेशा इसके परसानी ठानी पड़ते हैं हम यह अप्रिक्षा करें कि यह समस्या पुत्तरप देश और मत्रदेश की बॉर्डर की इसको फ्री जोन घोसित कर दे हैं 296 किलोमीटर लंबे बुंदेलखंड एक्सप्रसवे से चितरकूट, बांदा, महोबा, हमीरपूर, जालौन, उरईया और इटावा जिलों को लाभ मिलने की उमीद है 15,000 करोण की लागत से बनने बाला ये एक्सप्रसवे बुंदेलखंड शेत्र को सडकमार के जर्ये राष्ट राजधानी दिल्ली से जोड़ेगा ये एक्सप्रसवे अभी चार लेन का होगा, बात में इसे चार लेन तक बढ़ाए जाने की योज़ना है 95 फीज़ी से जादा भूमी का अधिकरण भी हो चुका है प्रधान मंद्री नरेंद मोधी बड़ी जंसभा को संपोधित करेंगे और उसके बाद यहां पर लगा दो लाग स्याधिक लोगों की जुड़ने की उम्मीद चताई जा रहा है जिसको लेकर कि भाजपा पालिटी कार करता ही नहीं प्रसासन पूरी तरह से एलाइड है और प्रधान मंद्री को का यह चित्रपूर का पहला दोरा है जिसको लेकर कि यहां कि लोगों में खासा उत्ताई भी देखने को मिल रहा है चित्रपूर से आर्नाइन टीवी के लिए अतुल